दोस्तों, भारत के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार ने एक ऐसा कार्ड जारी कर दिया है जिस कार्ड को अगर आप बना लेते हैं तो आपको बिल्कुल फ्री में गवर्नमेंट पैसे देगी, वो भी दोस्तों महीने के तीन हज़ार रुपये और हर दिन का सौ रुपये। समझ रहे हो, फ्री में आपको मिलेगा। ये आपको गवर्नमेंट को वापस करने की जरूरत नहीं है, फ्री में दोस्तों गवर्नमेंट आपको पैसे देगी। करना कुछ नहीं है, बस आपको इस कार्ड को बना लेना है। और इस कार्ड को बनाने का जो प्रोसेस है ये भी online है। आप online अप्लाई करके दोस्तों यह कार्ड बना सकते हैं और एक बार दोस्तों यह कार्ड बन गया तो आपको पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो कैसे आप इस कार्ड को बनाएंगे, कौन कौन लोग यह कार्ड बना सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना।
दोस्तों, गवर्नमेंट का यह कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर टाइप कर लेना है मानधन और सर्च कर देना है। आपके सामने यहाँ पर पहला लिंक आ जाएगा, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना। जिसके बाद इस प्रकार से गवर्नमेंट का पोर्टल ओपन हो जाएगा, तो इसे आप यहाँ से कट कर देंगे। इसी पोर्टल से दोस्तों गवर्नमेंट का यह id card आप बना सकते हैं। उसके बाद महीने का तीन हज़ार रुपये आप ले सकते हैं भारत सरकार से। ठीक है, इस id card को बनाने के लिए सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देना है, न्यू इनरोलमेंट के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जो है ओके के ऊपर क्लिक कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों नए पेज पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो खुद से यह कार्ड बनाने के लिए सेल्फ इनरोलमेंट का यहाँ पर ऑप्शन दिया है, तो सेल्फ इनरोलमेंट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी आपको यहाँ पर टाइप करके प्रोसीड के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने जो डैशबोर्ड है ये ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, कार्ड अप्लाई करने के लिए सर्विस के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे पहला सर्विस है इनरोलमेंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने तीन स्कीम आ जाता है, तो सबसे ऊपर वाला जो स्कीम है इसी वाले स्कीम के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो पूछा जा रहा है are you registered in e Shram, यानी कि इस कार्ड को बनाने के लिए आपके पास ई श्रम कार्ड का होना जरूरी है। तो अगर आपके पास ई श्रम कार्ड है तो डायरेक्टली यस करके आप यह कार्ड बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ई श्रम कार्ड नहीं है तो सबसे पहले आप आधार कार्ड से ई श्रम कार्ड बना लेना, पाँच मिनट लगता है, online बन जाता है। ठीक है, ई श्रम कार्ड बनाने के बाद दोस्तों ये कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारा ई श्रम कार्ड बना हुआ है, तो सिंपली हम यहाँ पर यस वाले आइकॉन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे आप यहाँ पर यस करेंगे आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। टोटल दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो छः स्टेप में आपको यह फॉर्म भरकर सबमिट करना होगा। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कैसे फॉर्म भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे तो पर्सनल डिटेल आपको देना है, जिसमें यहाँ पर आपको अपना ई श्रम कार्ड नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। जिसके बाद यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर टाइप कर देना है और आधार नंबर को दोस्तों वेरीफाई के ऊपर क्लिक करके वेरीफाई करना जरूरी है। ठीक है, वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पर नेम ऑटोमेटिक आ जाता है आधार कार्ड से। ठीक है, जिसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी टाइप कर देना है और जो आपका मोबाइल नंबर है उसे आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई के ऊपर क्लिक करके वेरीफाई कर लेना। जिसके बाद जेंडर वगैरह आपके आधार कार्ड से ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर आप जिस स्टेट में रहते हैं उस स्टेट का नाम सेलेक्ट करेंगे। सभी स्टेट का नाम दिया है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको अपना पिन कोड टाइप कर देना है। उसके बाद अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसे जो है नो कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों अदर डिटेल में कैटेगरी आपका ई श्रम कार्ड से सिलेक्ट हो जाएगा। ऑक्यूपेशन यहाँ पर आपको बताना होगा कि आप क्या काम करते हैं, ठीक है। जिसके बाद अगर आप N P S, E S I C या फिर ई पी एफ ओ के मेंबर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसे जो है नो कर देंगे। जिसके बाद अगर आप इनकम टैक्स पे करते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसे भी नो कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पर नीचे आना है, चेक बॉक्स पे क्लिक करके आपको यहाँ पर कंसेंट देना है इस प्रकार से। उसके बाद सिंपली नीचे आएंगे और यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इसे सबमिट करेंगे आपके सामने दूसरा स्टेप आएगा, fill bank detail and nominee detail. अब यहाँ पर आपको बैंक डिटेल देना है जिसमें दोस्तों आपको पैसे मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर नॉमिनी का भी डिटेल देना होगा, इनकेस अगर आपको कुछ हो जाता है तो ऐसे में जो पैसे हैं वो नॉमिनी को मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना यहाँ पर पैसे नहीं मिलेंगे, पैसा मिलेगा। आपको कुछ हो जाएगा तो नॉमिनी को पैसा मिलेगा, समझ गए। तो यहाँ पर आप बैंक डिटेल और नॉमिनी डिटेल डाल देंगे। जिसके बाद आपके सामने तीसरा स्टेप आएगा, डाउनलोड मैंडेट फॉर्म। एक फॉर्म मिलेगा, उसे डाउनलोड करके प्रिंट करके आपको उसमें पूरा का पूरा डिटेल भर लेना है, ठीक है। पूरा डिटेल फिलअप करने के बाद यही जो फॉर्म है, ये फॉर्म दोस्तों आपको फोर्थ स्टेप में अपलोड करना है। यहाँ पर आप देख लीजिए अपलोड मैंडेट फॉर्म, जो तीसरे स्टेप में डाउनलोड करेंगे फॉर्म उसे यहाँ पर अपलोड करना है भरकर। उसके बाद दोस्तों आप आ जाएंगे फिफ्थ स्टेप में जिसमें आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पेमेंट कितना करना है, चलिए पूरा मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ, उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ये है पूरा का पूरा कंट्रीब्यूशन चार्ट, यानी कि पेमेंट चार्ट, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो पेमेंट है वो अपनी एज के हिसाब से करना होगा। जैसे कि अगर आपका एज 19 साल है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, अपने एज के 60 साल तक, यहाँ पर 60 ईयर दिया हुआ है, हर महीने का जो 58 रुपीज़ है ये दोस्तों पे करना पड़ेगा। उसके बाद जो 58 रुपीज़ है ये गवर्नमेंट भी पे करेगी, ये महीने का आपको देना पड़ेगा। और जो टोटल पैसे होंगे यह दोस्तों ऐड किए जाएंगे, आपके नाम से सेव किया जाएगा। जिसके बाद जैसे आप 60 साल के हो जाएंगे उसके बाद हर महीना आपको तीन हज़ार रुपये सीधे आपके बैंक अकाउंट में आएगा, जो डिटेल आप दिए रहेंगे बैंक अकाउंट का, समझ रहे हो। ऐसे अगर आपका एज 25 साल है, ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए 25 साल अगर आपका एज है तो आपको 60 साल के एज तक महीने का अस्सी रुपये देना पड़ेगा, जो आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट होगा। उसके बाद अस्सी रुपये गवर्नमेंट भी देगी और जो टोटल पैसे होंगे दोस्तों यह आपके नाम से ऐड किए जाएंगे, समझ रहे हो। यहाँ पर एज के हिसाब से दोस्तों आपको पेमेंट देना है। ये मत सोचना जैसे जैसे एज बढ़ेगा वैसे वैसे पेमेंट भी बढ़ेगा। जिस एज में आप रजिस्टर करेंगे उसी एज का पेमेंट हर, मतलब कि आपका एज कितना भी हो जाए उतना ही पैसा लगेगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पर आपको जिस एज में रजिस्ट्रेशन करेंगे उतना ही पेमेंट देना पड़ेगा।
और यहाँ पर 100% दोस्तों आपको पैसा मिलेगा। अगर आपको कुछ हो जाएगा तो नॉमिनी को जो है पैसा मिलेगा, समझ रहे हो, महीने का 3000 रुपये। तो इसकी टेंशन आप बिल्कुल भी मत लो। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको पूरा का पूरा पेमेंट का जो है बता दिया कि पेमेंट कितना करना है, समझ गए। तो पेमेंट का आप सब समझ गए। उसके बाद अब आपको यहाँ पर आना है लास्ट स्टेप में जो है डाउनलोड कार्ड का, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक कार्ड मिलेगा जिसे आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पर पूरा जो है कंप्लीट हो जाता है। अब जो बैंक डिटेल आपने दिया होगा उसी अकाउंट से दोस्तों जो भी आपका एज रहेगा, जिस एज के हिसाब से आपका जो पेमेंट है वो कटेगा और वही पेमेंट दोस्तों आपके 60 साल एज तक कटेगा। उसके बाद हर महीने दोस्तों आपको 3000 रुपये गवर्नमेंट देगी उसी बैंक अकाउंट में। इन केस इस बीच आपको कुछ हो जाएगा तो जो पैसा है जिसे आप नॉमिनी बनाए रहेंगे उसे दोस्तों वह पैसा मिलेगा, समझ रहे हो। तो ये दोस्तों 100% बोल सकते हो रियल स्कीम है जो गवर्नमेंट की तरफ से चलाया जा रहा है। 100% गारंटी यहाँ पर आपको पेंशन दिया जाएगा। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।